Hello everyone, मैं हूं third officer SHOAIB ALI and आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel sail with Ali पे। तो अभी सबसे most awaited form DNS sponsorship का Open हो चुका है। अगर बात किया जाए Sponsorship की तो सभी कैंडिडेट्स का, एस्पिरेंट्स का सबसे पहला चॉइस होता है Anglo Eastern, और Anglo Eastern ने अपना फॉर्म रिलीज कर दिया है और साथ में उन्होंने अपना डेट भी बता दिया है कि किस डेट को और कहां कहां उनका एग्जाम होगा। तो चलिए इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे, बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दें, अगर आप Sponsorship और IMUCET की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको अच्छे से Anglo Eastern या फिर दूसरी कंपनीज के लिए प्रिपरेशन करना है तो आप हमारा IMUmate का बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि नेक्स्ट सिक्सटीन ऑफ फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। तो चलिए वीडियो पे आते हैं। बात करें Anglo Eastern की, तो Anglo Eastern का खुद का ही इंस्टीट्यूट है Anglo Eastern Maritime Academy, जिसमें एक साल की DNS होती है और उनका फॉर्म रिलीज हो चुका है। और अगर बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की तो Anglo Eastern का सिलेक्शन प्रोसीजर सबसे टफ है। सबसे टफ क्यों है? क्योंकि इनका इंटरव्यू राउंड बहुत टफ होता है। मतलब सेलेक्टिव बच्चे, मतलब जो बहुत ही अच्छे होते हैं, मतलब समझ लीजिए परफेक्ट के ही आसपास जो रहते हैं, सिर्फ वही सेलेक्ट होते हैं। हाँ, होते हैं कुछ कुछ जो मेहनत करके अच्छे से तैयारी करके जाते हैं, इंटरव्यू देते हैं और वो पास कर सकते हैं, बट मोस्टली Anglo Eastern के बच्चे बहुत स्मार्ट होते हैं क्योंकि उनका सिलेक्शन प्रोसीजर बहुत टफ होता है। सिलेक्शन प्रोसीजर में उनका इंटरव्यू टफ होता है, टेस्ट बहुत ईजी होता है, बट टेस्ट में भी उनका एक बहुत बड़ा और इम्पोर्टेंट चीज़ है साइकोमेट्रिक टेस्ट। जैसे ही उनका टेस्ट होता है तो दो घंटे का रिटर्न होता है। दो घंटे का रिटर्न में सौ मार्क्स के पीसीएम के क्वेश्चन, एप्टीट्यूड के क्वेश्चन और इंग्लिश के क्वेश्चन होते हैं। बट उसके जस्ट बाद एक घंटे का साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है और उस साइकोमेट्रिक टेस्ट में पूछे जाते हैं 241 क्वेश्चन। एक घंटे में 241 क्वेश्चन करना है और उसमें ही मोस्टली बच्चे फेल हो जाते हैं। साइकोमेट्रिक में अगर आप फेल होते हैं तो एक दो दिन के अंदर ही मेल आ जाता है कि हाँ आपका साइकोमेट्रिक फेल हो गया, तो आप उसके बाद से तीन महीने के बाद ही अप्लाई कर सकते हैं। बट Anglo Eastern के और भी सिलेक्शन प्रोसीजर हैं, जैसे जैसे ही आप टेस्ट पास करते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट्स के लिए मेल आ जाता है, फिर आपको दिया जाता है इंटरव्यू का डेट। अब यहाँ पर दो चीज़ें, Anglo Eastern के दो सेंटर है, पहला सेंटर है दिल्ली, दूसरा सेंटर है मुंबई। मतलब यहाँ दो जगह टेस्ट होंगे और टेस्ट की डेट होगी ट्वेंटी नाइन ऑफ फरवरी। इसके बाद भी ऐसा नहीं है कि ये आखिरी टेस्ट है, ये पहला टेस्ट है, इसके बाद भी कंटिन्यूअस टेस्ट होते रहेंगे। बट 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 एक चीज है, अगर आपको Anglo Eastern में सिलेक्शन चाहिए तो पहला डेट हमेशा सेलेक्ट कीजिए। क्यों? क्योंकि अगर आप जितना जल्दी टेस्ट देते हैं आपका इंटरव्यू का क्लियर होने का चांसेस उतना ज़्यादा होगा, क्योंकि जैसे जैसे इंटरव्यू होते जाते हैं वैसे वैसे कैंडिडेट सेलेक्ट होते जाते हैं, और अगर आप लेट करते हैं तो आपका इंटरव्यू लास्ट में टफ होता है, और टफ होने के बाद भी अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो चांसेस रहता है कि आप कहीं नेक्स्ट बैच में शिफ्ट ना हो जाए। इसी वजह से हम रिकमेंड करते हैं अपने जो भी हमारे IMUmate के स्टूडेंट होते हैं उनको कि जितना पहले टेस्ट हो सके दे दो। अभी 20 दिन बचा है Anglo Eastern के टेस्ट में, 20 दिन में कैसे तैयारी की जाए टेस्ट के लिए, क्योंकि इसी टेस्ट का सोच के बहुत बच्चे डेट बाद में लेने का सोचेंगे और जो कि उनके लिए प्रॉब्लम, प्रॉब्लमेटिक होगा। सो, अगर आपको प्रिपरेशन करना है 20 दिन के अंदर तो आप IMUmate का बैच ज्वाइन कीजिए। हमारे पास और बहुत सारे क्वेश्चंस हैं Anglo Eastern के प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि Anglo Eastern में mostly previous year questions type के ही क्वेश्चंस आते हैं। देखिए, हम ये नहीं बोलते हैं क्वेश्चन सेम रहेगा, बट क्वेश्चन के टाइप सेम होते हैं, वैल्यू चेंजेस रहेंगे बट क्वेश्चन उसी तरह का रहेगा। सो आपके प्रिपरेशन के लिए बहुत फायदेमंद होगा PYQ। तो हमारा नेक्स्ट बैच सिक्सटीन ऑफ फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो उसको ज्वाइन कीजिए। फी बहुत ही कम है, मतलब आप पूरा मार्केट घूम लीजिएगा इंडिया में किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में आपको इतना कम फी नहीं मिलेगा। और इतने कम फी के साथ ही सिलेक्शन रेट, अगर सिलेक्शन रेट Anglo Eastern की सिलेक्शन रेट की बात की जाए तो हमारा अभी लास्ट फेब बैच में 25 के करीब बच्चे Anglo Eastern में सेलेक्ट हुए। 120 बच्चों में से लगभग 25 बच्चे हमारे Anglo Eastern में सेलेक्ट हुए। उसके बाद से लास्ट अगस्त बैच में 35 प्लस सिलेक्शन थे Anglo Eastern में, जहां 160 बच्चे Anglo Eastern लेता है उसमें 35 प्लस बच्चे हमारे IMUmate के थे। तो इसी से आपको पता चल सकता है कि हमारा IMUmate का प्रिपरेशन किस तरह से होता होगा कि Anglo Eastern जैसे टफ कंपटीशन वाले कंपनी में भी हमारे इतने सारे बच्चे हैं। सो देर ना करें, जल्दी से जल्दी दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट करें और IMUmate ज्वाइन करें। नेक्स्ट बैच सिक्सटीन ऑफ फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। तो इसी के साथ tata, bye bye, take care.